मित्रों, आज हम चर्चा कर रहे हैं Weekly Rashifal की, यानी saptahik rashifal 11 से 17 March के अंदर सात राशियों का भाग्य सात आसमान पर, यानी सातवें आसमान पे पहुंचने वाला है। तीन राशियों को बरतनी होगी सावधानी, यानी कि सात राशियों के लिए तो ये जो सप्ताह है वरदान से कम नहीं है। चलिए इस कार्यक्रम में पूरे डिटेल में हम जानते हैं। चलिए आप Singh Rashi के बारे में बात कर लेते हैं। तो इस सप्ताह सूर्य, शनि और शुक्र की युति बनी हुई है, यानी हेल्थ के बारे में बात करें तो 11 से 17 March में हाथ पैरों में दर्द की समस्या Singh Rashi को रह सकती है, मसल्स पेन की समस्या Singh Rashi को रह सकती है, कुछ Singh Rashi को एसिडिटी की समस्या रहेगी। ये सप्ताह आप किसी कार्यक्रम में बिजी भी रहेंगे, शादी समारोह फंक्शन में आप बिजी भी रहने वाले हैं, यानी एक तरफ आपको हेल्थ की समस्या भी रहेगी, एक तरफ आप बिजी भी रहेंगे। धन की स्थिति के बारे में बात करें तो इस सप्ताह भाई आपको धन के लिए संघर्ष करना पड़ेगा Singh Rashi वालों को, यानी इस सप्ताह आपका बजट बिगड़ सकता है, इस सप्ताह आपके खर्चे ज़्यादा रहेंगे। यानी पहला अगर देखा जाए तो आपका कोई वस्तु, कोई गैजेट, कोई घर की वस्तु खराब होगी, उस पर आपका खर्चा रहेगा। दूसरा, आपकी कोई डील भी कैंसिल होगी, उसका भी थोड़ा सा आपका योग बनता है। तो इस सप्ताह आपके खर्चे बढ़ रहे हैं Singh Rashi के। करियर के बारे में बात करें तो ये सप्ताह आपका बिजी सप्ताह है। बॉस आपके काम की तारीफ करेगा, कोई गुड प्रोजेक्ट या गुड आ, कोई खुशखबरी, काम से संबंधित कोई बड़ी डील आपको प्राप्त होगी, लेकिन वो प्राप्त होगी 15 से 17 March के बीच में। उससे पहले आपका थोड़ा स्ट्रगल करते हुए नजर आएंगे। रिलेशनशिप के बारे में बात करें तो इस सप्ताह पार्टनर के साथ में किसी शादी फंक्शन में जाने के योग बनते हैं और पार्टनर के जो आपके पार्टनर है उनके साथ में आपका समन्वय अच्छा है, लेकिन आपके पार्टनर के आपके माता-पिता, आपके भाई-बहन से खूब इस सप्ताह बहस होने वाली है, यानी घर के अंदर पार्टनर की ओर से बड़ा तांडव आपको देखने को मिलेगा। हमारी सलाह Singh Rashi को यह है कि इस सप्ताह आपको पार्टनर से उलझना नहीं है, पार्टनर से बहस नहीं करनी, नहीं, नहीं तो घर का माहौल और ज़्यादा बिगड़ जाएगा। इस सप्ताह आपको शनि की पूजा करनी है, ओम सम शनिश्चराय नमः का जाप करना है।